नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम जानेंगे एक ऐसी तकनीक के बारे में जो हमारे चारों ओर मौजूद है, MEMS यानी Micro-Electro-Mechanical Systems. आपके फोन से लेकर कार और मेडिकल उपकरणों तक MEMS हर जगह है। लेकिन आखिर MEMS है क्या और ये कैसे काम करता है? MEMS तकनीक दरअसल छोटे मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स का संयोजन है, जिन्हें एक ही सिलिकॉन चिप पर लगाया जाता है। ये छोटे-छोटे सेंसर, एक्टुएटर्स और प्रोसेसर्स मिलकर बड़े मैकेनिकल सिस्टम्स की तरह काम कर सकते हैं। MEMS का इतिहास 1950 के दशक में शुरू हुआ, जब शोधकर्ताओं ने सिलिकॉन पर माइक्रोमशीनिंग तकनीकों का प्रयोग शुरू किया। समय के साथ MEMS तकनीक का विकास हुआ और आज इसका उपयोग कई उद्योगों में किया जा रहा है। चलिए जानते हैं एक MEMS डिवाइस के घटकों के बारे में। इसके तीन मुख्य हिस्से होते हैं, सेंसर, एक्टुएटर और माइक्रोप्रोसेसर। MEMS डिवाइसेस को बनाने के लिए सेमीकंडक्टर निर्माण की तकनीकें जैसे फोटोलिथोग्राफी और एचिंग का उपयोग किया जाता है। MEMS तकनीक का उपयोग कई उद्योगों में होता है और हर क्षेत्र में इसे अपने अद्वितीय फायदे के लिए अपनाया गया है। MEMS तकनीक कई लाभ प्रदान करती है, जैसे कि छोटे आकार, उच्च दक्षता और सटीकता। उदाहरण के लिए MEMS उपकरण छोटे होने के कारण बहुत कम बिजली का उपयोग करते हैं, लेकिन MEMS तकनीक की कुछ चुनौतियां भी हैं, जैसे कि सटीक निर्माण महंगा होता है और MEMS डिवाइसेस वातावरण के प्रति संवेदनशील होते हैं। आने वाले समय में MEMS तकनीक तेजी से विकसित होने की संभावना है। भविष्य के MEMS डिवाइसेस में AI और IoT के लिए एडवांस सेंसर हो सकते हैं। आइए दोबारा से याद करें, MEMS या Micro-Electro-Mechanical Systems एक परिवर्तनकारी तकनीक है जो मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स को सूक्ष्म स्तर पर जोड़ती है।